हेलो दोस्तों, बॉस ऑफ इंडियन ShareBazaar में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक ऐसे शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जो आत्मनिर्भर भारत एज वेल एज किस एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड है और जिस पीई पे वो मिल रहा है लगभग 3 का पीई चल रहा है। एज वेल एज बात करूं कि मार्च में लगभग 1800 करोड़ रुपए का इसके पास बोरोइंग थी, कर्ज था, और अभी वो शेयर मतलब उसमें बोरोइंग जो रह गई है नेट उसने Debt Free कर दिया है, जीरो यहाँ Debt Free हो गई है कंपनी। तो मैं उससे रिलेटेड बातें करने वाला हूँ। 53 रुपये का शेयर है, काफ़ी बेहतरीन उसने परफॉर्मेंस भी दिया है पिछले टाइम में और बहुत अच्छा ROCE भी है। तो उसी से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं, बट बिफोर that आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे इस channel boss of Indian ShareBazaar को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ, एज वेल एज हमारी इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिए। और एक बात और बताना चाहता हूँ कि आप एंजल नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा आपको एंजल ब्रोकिंग का, जो कि फ्री में आपको डीमैट अकाउंट देना है एज वेल ट्रेडिंग अकाउंट दे रहा है, जिसमें आपको 0 रुपीज़ का एक डिलीवरीज मिलेगी और 20 रुपीज़ में आपका इंटरडे FNO में अगर आप ट्रेड करते हैं केवल 20 रुपीज़ में। और काफ़ी अच्छा इनका लेआउट भी है, इनका एप्लीकेशन भी काफ़ी अच्छा है, मगर आप कहीं भी फ़ोन पे कभी भी यूज़ कर सकते हैं इसके ऐप को। आपको डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर लिंक आपको मेरे वीडियो में मिल जाएगी। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये जो शेयर है कितना बेहतरीन शेयर है। यहाँ पर अगर देखें तो 52 रुपये का इसका प्राइस है। 52 वीक लो की बात करें तो 13 मार्च को 20 रुपये का था, अभी लगभग 56 रुपये का इसका 52 वीक हाई है, जो कि 2 दिसंबर 2020 को मतलब इसी महीने में बना भी है। और डिलीवरीज की बात की जाए तो देखिए लगभग 38% की डिलीवरीज आज की डेट में उठाई गई है। कंपनी के पास 90% की शेयर होल्डिंग पैटर्न है और 10% की यहाँ पर पब्लिक के पास है। तो कंपनी कभी भी OFS भी ला सकती है, इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना होगा। As well as company dividend तो नहीं देती और कोई भी शेयर इनका गिर भी नहीं है, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें सब कुछ नज़र आ रहा है। एज वेल एज शेयर की बात कर ले तो जिस शेयर के बारे में बात करने वाला हूँ वो है fertiliser and chemicals Travancore limited. तो ये कंपनी करती क्या है उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे, बट इससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कंपनी का चार्ट पैटर्न। 1 डे का परफॉर्मेंस देखिए लगभग 2% गिरावट है। 5 डेज का पैक देखिए पॉजिटिव आपको नजर आएगा, 50 रुपये के शेयर 52 रुपये। 1 मंथ का चार्ट पैटर्न देखिए पॉजिटिव, 6 मंथ का देखिए पॉजिटिव, ईयर टिल डेट देख लेते हैं जो कि कोरोना से पहले था, लगभग इसी रेंज पे शेयर चल रहा था, इसी रेंज पे आ भी गया है। और जैसे कि 52 वीक हाई लो दिखाया था 19-20 रुपये का, और क्या रिटर्न्स यहाँ पर दिए हैं बना के वो आप देख सकते हैं। लगभग डबल आपको 7-8 महीने में आपके पैसे को डबल कर दिया है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखिए इसी के इर्द गिर्द ये शेयर घूमता रहा है। ओके, पॉजिटिव रिटर्न्स है बट इसी के इर्द गिर्द, और वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा है क्योंकि ये शेयर काफ़ी छोटा शेयर है।
तो करती क्या है कंपनी, हम उससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि the fertilizer and chemical Travancore fact इसका नाम है, was incorporated in the year 1943 as the first largest scale fertilizer plant in India as Udyog Mandal Kochi. मतलब केरला की एक कंपनी है, ओके, जो कि फर्टिलाइजर और केमिकल्स में डील करती है और पहली सबसे ज़्यादा सबसे बड़ी लार्जेस्ट स्केल में वाली ये कंपनी है। तो कंपनी काफ़ी बेहतरीन है, कृषि से सीधे से सीधे इसका रिलेशन है। एज वेल एज आपको पता भी होगा लैक्स ऑफ करोड़ रुपीस का हमारी गवर्नमेंट ने स्टिमुलस पैकेज स्पेशल इंसेंटिव भी दिया है और हमारी गवर्नमेंट हमारे इस देश को सही में किसान पर मतलब कृषि प्रधान देश बनाना चाह रही है। ओके, तो इस शेयर पे हमें काफ़ी फोकस कर सकते हैं क्योंकि ये शेयर जो मिल रहा है ना आपको काफ़ी लो पी पे मिल रहा है। अगर मैं आपको बात करूँ तो कितने के पी पे, देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, 3394 करोड़ का मार्केट कैपिटल है, पीई कितना 3 मतलब 3.04 का पीई है। आरओसी की बात करें तो देखिए रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो ये आपको 27.5 और 3 रुपये की पीई पे और 52 रुपीज़ का एक शेयर अगर ये चीज़ आपको दे रहा है तो इसमें कोई भी किसी भी तरीके का घाटा नहीं है। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पर कंपनी के प्रोस की, तो देखिए कंपनी जो यहाँ पर Debt Free हो गई है। ओके, मैं आपको नीचे दिखाऊंगा अभी, और देखिए यहाँ पर आपको मैं दिखा भी देता हूँ। पहले सेल्स की बात कर लेते हैं। देखिए 2018 में 344 का जून में था, कंटिन्यूस सेल बढ़ती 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 जून क्वार्टर में और मार्च क्वार्टर में थोड़ी सी गिरावट नजर आई थी, बट सितंबर में देखिए लगभग 1047 करोड़ रुपीस के यहाँ पर सेल्स है कंपनी के। एक्सपेंस की बात की जाए तो कंपनी का एक्सपेंस ऑब्वियसली बात है उसी हिसाब से होगा, तो 911 करोड़ का एक्सपेंस। और इस क्वार्टर के प्रॉफिट की बात की जाए तो 8, जहाँ पर पिछले क्वार्टर में 18 करोड़ का घाटा था और EPS भी अर्निंग पर शेयर भी 0.27 माइनस में था, तो यहाँ पर 83 करोड़ रुपीस का इस क्वार्टर में प्रॉफिट एज वेल एज 1.28 का EPS भी नजर आता है। प्रॉफिट एंड लॉस की बात की जाए तो देखिए इस यहाँ पर अगर ईयर ऑन ईयर बेसिस अगर हम बात करते हैं तो देखिए 1981 करोड़ से लेके जो इस क्वार्टर में था, ओके 2770 का था मार्च के जो ये पूरा फाइनेंशियल ईयर में, और अभी तक लगभग 3086 रुपीज़ का सेल्स एक्सपेंस उसी हिसाब से जो होते ही है। ओके, नेट प्रॉफिट 1115 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट यहाँ पर। देखिए माइनस में प्रॉफिट चल रहा था और कंपनी पॉजिटिव मतलब प्रॉफिट में आने लग गई है, तो आप समझ सकते हैं कंपनी कितनी बेहतरीन हमें नज़र आ रही है। CAGR की बात करें तो एक साल का CAGR 41%, 5 साल में 19 का, तो यहाँ पर 41% का CAGR, और 30 का CAGR होता है तो मैंने आपको बता ही रखा है 10 लाख रुपीज़ 30 के CAGR से अगर हमारा बढ़ता है तो 100 करोड़ रुपीज़ इन 30 ईयर के पीरियड में हो जाते हैं।
बैलेंस शीट की बात की है तो देखिए बैलेंस शीट पर ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि रिजर्व्स देखिए माइनस में है, ओके, बट घटते हुए नज़र आ रहे हैं, तो कंपनी शायद आगे चल के अपने आप को रिजर्व्स में काफ़ी पॉजिटिविटी दिखा दे। ओके, माइनस में बट रिजर्व्स है। बट बोरोइंग की बात की जाए तो देखिए शायद यहाँ पे रिजर्व्स यहाँ पर कंपनी ने बोरोइंग में खर्च कर दिए है। तो 1119 करोड़ की बोरोइंग थी 2015 में, फिर 1800 की हुई, फिर 2400, 2200, फिर 2017 से बोरोइंग कम करती हुई नजर आ रही है। देखिए 2200, 2200, फिर मार्च क्वार्टर में कितना 1821 करोड़ की बोरोइंग थी, यहाँ पर कर्ज था, डेट था, जो कि अभी कितना हो गया -0। मतलब कंपनी ने अपने आप को Debt FREE कर दिया है इस क्वार्टर, मतलब जो Q2 के रिजल्ट आए थे अपने आप को Debt FREE बता दिया है कंपनी ने, जो कि काफ़ी बेहतरीन बात है। और टोटल एसेट की बात करें, देखिए कंपनी के एसेट कंटिन्यूस 1700 करोड़ से लेके अभी तक 2914 करोड़ रुपए के यहाँ पर कंपनी के एसेट भी हो गए, जो कि काफ़ी बेहतरीन बात है। तो यहाँ पर सब चीज़ देखिए पॉजिटिव नज़र आ रही है। एज वेल हम बात कर ले कैश एंड कैश इक्विवेलेंट की, तो कंपनी के पास 667.17 करोड़ रुपीस के यहाँ पर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी मार्च में था। अभी का डेटा हमें यहाँ पर अपडेट हुआ नहीं है, शायद कंपनी ने अपने आप को Debt FREE किया है, तो यहाँ पर कुछ उलटफेर हो सकता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर देखिए डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया नहीं है, बोनस लाइन ही है, स्प्लिट लाइन ही है, राइट इशू लाइन ही है। बट एक चीज़ का दिखाना चाहता हूँ कि कंपनी के पास, प्रमोटर्स के पास 90% की शेयर होल्डिंग है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कंपनी कभी भी OFS ला सकती है। तो इस चीज़ पे हमें ध्यान देना होगा। बट OFS अगर कंपनी लाई भी तो कंपनी इतनी बेहतरीन मुझे नज़र आ रही है कि इस लेवल पर तो दोबारा आई जाएगी। तो इसलिए और आगे बढ़ने के इसके बहुत सारे चांसेस भी है, क्योंकि जिस तरीके से कंपनी ग्रोथ दिखा रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे as well as quarterly basis पे, तो मुझे लगता है कंपनी आगे चल के काफ़ी अच्छा बेहतरीन परफॉर्मेंस दे सकती है। क्योंकि कंपनी एक तो आत्मनिर्भर भारत की ओर है, एज वेल एज कंपनी कृषि से रिलेटेड है, जो कि गवर्नमेंट हमारी इंडिया में कृषि को बहुत ज़्यादा महत्व दे रही है। तो इस शेयर की ओर आप नज़र रख सकते हैं, वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं, और इन्वेस्ट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप ज़रूर पूछ लीजिएगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिए, एज वेल एज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब शेयर करिए। और अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो एंजल ब्रोकिंग में से करा सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो thank you so much, God bless.